मैं फरहान और आप देख रहे हैं IndianMediaBook. और आज मेरे साथ अब्बास साहब हैं। और अब्बास साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया IMB के स्टूडियो में आने के लिए। और आपसे हम बात करेंगे CitizenshipBill के बारे में।
जी बिल्कुल।
तो अभी तो लोकसभा में पास हो गया और जी, और अब राज्यसभा में जाने वाला है।
जी होना ही था। <laughs>
क्या लगता है आपको वहाँ राज्यसभा में पास हो जाएगा और इसको कैसे देखते हैं आप?
जी। मैं काफ़ी दिनों से इसका रिसर्च कर रहा हूँ और मैं स्पीच सुन रहा था और मैं एक नेशनल मीडिया चैनल में डिबेट पर था।
हम्म। हम्म।
12:30 बजे तक मैं टीवी चैनल पे बैठा हुआ था जब ये 12 बजे के करीब रिलीज़ किए, ये पास किए।
हम्म।
पास तो होना ही था, 303 की मेजोरिटी है, उसके साथ 311 मिले, 8 और सांसद इनके साथ जुड़ गए।
हम्म।
उनकी स्पीच में अमित शाह, मोटा भाई जो प्यार से कहते हैं गुजरात में है ही मोटे <laughs> मोटा भाई ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन is our religion.
हम्म। हम्म।
ये कितनी आश्चर्यचकित बात है, आप देखिए। ये कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन is our religion, लेकिन उन्होंने रिलीजन के आधार पर कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया।
बना दिया, हाँ।
कैसी बात है देखिए, ये कितना इसमें एक ऑक्सीमोरॉन है, कितनी अपेक्षित बात करते हैं ये।
हम्म।
उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो पिछले साल मुझे लोग कहते थे कि हिंदू राष्ट्र हो जाएगा, हिंदुत्व हो जाएगा। मैं ये सोचता था कैसे हो ही कैसे सकता है जब हमारा जो संविधान है, पूरा संविधान सेक्युलर की बात करता है।
हम्म। हम्म।
तो मैं नहीं मानता। लेकिन जब इंच बाय इंच ये लोग आगे बढ़ रहे हैं, एक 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 कदम रख के, NRC रख लो, CAB रख लो, हिंदुत्व हिंदू राष्ट्र।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आपको एक संक्षेप बता देता हूं इस चीज का।
हम्म।
पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश की बात करते हैं ये, माइनॉरिटीज ये वो वगैरह वगैरह, मुसलमान नहीं, सिख, क्रिश्चियन, पारसी, ईसाई सभी को आपने ले लिया।
हम्म।
क्यों, मैं आपको बताता हूं। ये लोग अब तक कांग्रेस को ब्लेम कर रहे थे कि अपीसमेंट करते हैं मुस्लिम्स की वोट्स के लिए। ये लोग चाहते हैं कि मुसलमान इसलिए ना है आए क्योंकि बीजेपी ये सोचता है कि मुस्लिम अगर आएंगे तो कांग्रेस को वोट देंगे, ये उनकी सोच है।
हम्म।
हम चलो सिख, ईसाई और तमाम फिरकों का अपीसमेंट ये लोग कर रहे हैं, अपीसमेंट कर दो, सारे हिंदू भाइयों को ले लो, हिंदू राष्ट्र बना दो। सबसे बड़ा मुद्दा ये वोटिंग राइट्स का था।
हम्म।
अभी कल स्पीच में हमें साफ पता लग गया कि वोटिंग राइट्स इनको दे रहे हैं, तो ये चाहते हैं कि ऐसा हो।
हम्म।
बहुत बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं कि सिविल डिसोबीडियंस होना चाहिए, इस पे सिविल वॉर होगा और ये सभी। आप रिलीजियस प्रोसिक्यूशन की बात करते हैं, रिलीजियस प्रोसिक्यूशन तो नेपाल के मुसलमानों के साथ भी बहुत जुल्म हो रहा है।
हम्म।
श्रीलंका में 1 लाख से ज़्यादा तमिलियंस हैं, जिसके बारे में श्री श्री रविशंकर जी ने भी बात कहा है।
हम्म।
उसके साथ साथ अहमदियाज हैं, शियाज हैं, हाजराज हैं, कहाँ के पाकिस्तान के, जो भी प्रोसिक्यूशन फेस कर रहे हैं, उनका क्या।
हम्म।
ये बहुत ही फ्लॉड बिल है। ये समझो एक ऐसी बिल है जो संविधान के आर्टिकल 14, 15, 19, 21, 25 के खिलाफ है।
हम्म
और कपिल सिब्बल जी ने अभी बयान दिया कि आर्टिकल 5 जो है कि भारत का संविधान में सिटीजनशिप आप रिलीजन के बेसिस पे दे ही नहीं सकते।
हम्म
तो ये कैसा संविधान? ये लोग संविधान को तोड़ मरोड़ के अपने लिए जो फायदेमंद है वो लेके आगे बढ़ रहे हैं और कुछ नहीं। और ओवैसी भाई ने एक बात कही जिससे मैं मानता हूँ, इतिहास में अमित शाह के साथ अमित शाह ने जो किया है नाबत्तर है।
हम्म हम्म
हिटलर को मैं वाहवाही दे सकता हूँ, लेकिन अमित शाह को मैं अपने पर्सनल ओपिनियन से नहीं दे सकता।
हम्म
इसराइल से ये प्रेरणा ले रहे हैं, क्योंकि इसराइल एक ऐसा मुल्क है जो सिटीजनशिप किसके आधार पे देता है?
हम्म
रिलीजन के आधार पे।
हम्म।
तो ये अपना प्रेरणा इसराइल को मानते हैं।
तो क्या लगता है अगर मान लीजिए कल राज्यसभा में भी पास हो जाए तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा भारत पे और मुसलमान यहाँ के लोग कैसे रिएक्ट करेंगे?
जी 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 जी, मैं बिल्कुल जी। Twitter पे मैं काफ़ी एक्टिव रहा हूँ।
हम्म
वहाँ पे बहुत सारे हमारे हिंदू भाई हैं जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। आज हम जैसे बात करें, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी बयान दे रहे हैं ह्यूमन राइट्स डे पे, ये कितना ऑपोजिट एंड है, आप ये देखिए।
हम्म हम्म
और उसके साथ साथ हिंदू भाई खुद हमारे साथ से खड़े हो रहे हैं, वो कहेंगे कि हम मुसलमान भाइयों के साथ शामिल हो जाएंगे, सिविल डिसोबीडियंस लाएंगे ताकि ये ना हो सके।
हम्म हम्म
और ये भी हो सकता है कि अगर ये एक्सट्रीम लेवल पे चला गया तो सिविल वॉर भी हो सकता है।
हम्म
और ये हिंदुत्व हिंदूवादी आरएसएस के लोग यही चाहते हैं कि बांट दें, काट दें, पार्टीशन कर दें। ये इतना बोल रहे थे कि जिन्ना का टू नेशन थ्योरी, अभी भाई साहब अभी कौन कर रहा है पार्टीशन?
हम्म
अभी आपके सावरकर जो थे, जिसको महात्मा गांधी ने नकार दिया था, ये जो टू नेशन थ्योरी, तो हमारे जो मोटा भाई हैं अमित शाह जी, ये सावरकराइट है, ये प्रोफेस कर रहे हैं सावरकर को और उन्हीं के नक्शे कदम पे आगे बढ़ रहे हैं ताकि हिंदुओं का हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र।
हम्म
आपको ये भी बताता हूँ, हर नेशनल मीडिया डिबेट पे बीजेपी प्रवक्ता से ज़्यादा आरएसएस का जो आइडियोलॉग है वो इसकी बहुत बात कर रहा है।
हम्म
और क्या कहते हैं, ये हमारा भारत, हमारा हिंदुस्तान, और भारत के अलावा हिंदुस्तान हिंदुओं के लिए है।
हम्म
और वो कहते हैं हम सब हमारे पूर्वज हैं, तुम मुसलमान भी हिंदू हो, ऐसे करार देते हैं।
हम्म
लेकिन भारत देश किसी के बाप की जागीर नहीं है कि जो वो आए कर देंगे।
हम्म
हाँ चलो, आप कह रहे हैं कि राज्यसभा, मैं जहां तक सोचता हूँ राज्यसभा में काफ़ी मुश्किल होगा। अभी ममता बनर्जी के ऊपर बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशन चल रहा है, क्योंकि बहुत सारे मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस ने ये कह दिया कि अभी वॉकआउट ना कीजिए, वहाँ पे रहिए और अपोज कीजिए।
हम्म हम्म
जो मैं मानता हूँ कि ममता बनर्जी ऐसा करेंगे क्योंकि उनका एक स्टैंड लेना पड़ेगा।
हम्म हम्म
अभी वहाँ पर भी कर दिया तो मुझे इतना भरोसा है कि ये सेक्युलर देश है। RSS does not constitute for the whole of Hindus, no.
Hmm.
Our Hindu brethren are very secular, even more secular than many of our Muslim fundamental people. But
तो ये क्या लगता है सिर्फ वोट गेम है, कैसे भी करके?
complete vote game है। अभी मैं मानता हूं और आपके चैनल पे बेताक, मैं बेबाक बोलता हूं कि हाँ, ये लोग हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, हिंदुत्ववादी करना चाहते हैं, पार्टीशन लाना चाहते हैं, बंटवारा करना चाहते हैं, क्योंकि इनके राजनीति है। आपने सबको ले लिया। और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ट्वीट करते हैं, oh this is such a peaceful gesture, assimilation on humanitarian grounds वगैरह वगैरह। कहाँ का ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स भाई साहब, ये तो रिलीजियस ग्राउंड है।
तो नहीं क्या, हाँ,
आपने सबको शामिल कर दिया लेकिन मुसलमान को छोड़ दिया, कैसी बात है?
तो क्या हिंदू भाई इतना बेवकूफ़ है कि इकोनॉमी गिरती जा रही है, लोगों के पास पैसा नहीं है, बिजनेस खराब हो रहा है, बहुत सारे गुजराती भाई परेशान हैं, क्या उसके बाद भी क्या हिंदू राष्ट्र के लिए सिर्फ मोदी को और अमित शाह को सपोर्ट करेंगे?
जी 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 जी। ये लोग बहुत अच्छे हैं ध्यान भटकाने में। अभी प्याज ले लो आप, 150-200 पे चल रहा है, इकोनॉमी की वाट लगी है, अभी ये कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। ये लोग करना चाहते हैं, क्यों हटाओ, ध्यान हटाओ।
आपने देखा होगा मोदी साहब का 2013 में प्याज के ऊपर बहुत बड़ा लेक्चर दिए थे कि तिजोरी में रखना पड़ेगा, शायद वो उनका अब वीडियो प्ले करना चाहिए।
जी हाँ हाँ, तिजोरी में, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, आपके आपके IMB के साथ ये भी प्ले करना चाहिए आपको,
हाँ, तो शायद हम आपको मोदी जी का वो भी दिखा दें, जब प्याज की बात हुई कि 2013 में उन्होंने क्या कहा था, तो शायद खुद अपने वीडियो से उनको सीखना चाहिए।
दिखा दीजिए। बिल्कुल
तो हमें प्याज के लिए भी लॉकर खुलवाना पड़ेगा, हमें प्याज भी लॉकर में रखना पड़ेगा। मेहमान आएंगे तो सुगंध दे करके फिर घर में रख देंगे अंदर। भाइयों बहनों, जो सरकार बिना प्याज को आपके आंसू निकाल देती हो, ऐसी दिल्ली के सरकार के पापों का परिणाम देखिए कि आज हिंदुस्तान का गरीब जो बेचारा बाजरे की रोटी, गेहूं की रोटी, ज्वार की रोटी, मक्के की रोटी के साथ प्याज खा करके गुजारा करता था, इस पंजे ने प्याज को भी छीन लिया है। जिन्होंने के प्याज को छीन लिया है, ऐसी सल्तनत को पूरे हिंदुस्तान से छीन लेने की जरूरत है।
बिल्कुल, अपने वीडियोस उनको बार बार दिखाना चाहिए, लेकिन ध्यान भटकाने में ये जो सरकार है बहुत अच्छी है। और मैं ये बात, जैसे मैंने कहा कि ये ज़रूर NRC भी लाएंगे। NRC बहुत बड़ा फ्लॉप रहा, हज़ारों के करोड़ बर्बाद हो गए। 19 लाख जो असम में लोग जो हैं लीगल सिटीजन्स, उन्हीं का नाम रोल पे नहीं था। और उसके साथ साथ अभी फ़िलहाल जो हैं यहाँ पे माइग्रेंट्स, रेफ्यूजीज हैं, वो सबको सिटीजनशिप देंगे, लेकिन जो ऑलरेडी इंडिया में मुसलमानों को नहीं देंगे।
जी। मुसलमान को नहीं देंगे।
ये इनकी रणनीति है, राजनीति है। लेकिन जिसे कहते हैं कि इन अंधेरों का जिगर चीर कर नूर आएगा, तुम हो फिरौन तो मूसा भी जरूर आएगा।
ठीक है, तो अब्बास साहब thank you so much इसके ऊपर बात करने के लिए।
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much watching Indian media book.